स्वागत है दोस्तों एक पर फिर आपका दिख्षित IT क्लासेज में मैं हूँ मनेश और आज हम Linux में कुछ और important commands के बारे में सीखेंगे तो सबसे पहले जो command आईगी वो है add user पर इस भी बार हमने उसके बारे में सीखेंगे आपके system का hostname किस हिजाब से आपको set करना है वो भी हम इसमें इसी वीडियो में सीखेंगे फिर उसके बारे में हम बताएंगे और id और फिल चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का session last time पर अपने discuss किया था कि user को किस तरह से add कियाता है तो उसके लिए हमने command की थी user add right तो मैं एक command को अपिस रहता हूं साथ-साथ हमने सीखा था उसका password हम किस तरह से set करते हैं तो दोनों command को user add command को और जो password set करने के लिए command passwd होती है उन दोनों को set use में एक साथ लेने के लिए हम इसको use करेंगे और फिर command का नाम और फिर किस user के लिए हमको उसका password लगाना है तो enter अब password मैं set कर दूँगा ठीक है तो इस तरह से आपका user create होगे इसमें राइट दोस्तों तो अब इसी तरह से command होती है अब पासवर्ड किस user का अब उसका password set करा मैंने तो इस तरह से एक और user create हो गया मैं चाहूं तो login करके भी देख सकता हूं उस user से मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था alt control दबा करके f1 से f6 जो आपके होते हैं वो by default terminals होते हैं तो अभी मैं second terminal पर जाओंगा alt और control को press करते हुए f2 user का नाम और उसका password right pwd देखूंगा तो वो by default मैंने बताया था जो सारे users जो बनते हैं वो कहां पर बनते है slash home directory में उस particular user के नाम से directory बन जाती है तो अब हम इसके next command पर करेंगे work दूसरी command है cp जो हमने लास्ट से लास्ट वीडियो में देखी थी cp command basically क्या आती है files और directory को copy करने के लिए लेकिन suppose कीजिए अगर एक directory के अंदर multiple content है तो मैं क्या करता हूँ मैं एक directory create कर लेता हूँ root user की home directory में manage1 नाम से और इसके अंदर file बना देता हूँ a नाम की file ठीक है ऐसे इसमें b नाम की दो file बना देता हूँ तो अगर मैं ls करके check करूँगा manage1 directory में तो a और b दो नाम की file है अब मेरे को इस manage1 के अंदर के content किसी दूसरी directory में copy करने है तो मैं command जो सबसे पहले मैं help ले लूँगा उसकी अगर मेरे को नहीं पता तो man space उस command का नाम cp तो यहाँ पे अगर आप option चेक करोगे तो यहाँ पे option आएगा r यह देख पा रहे हैं recursive तो यह क्या करेगा copy directory recursive ठीक है तो अब मैं क्या करता हूँ इसको copy करने के लिए hyphen r option यूज करूँगा root user की home directory में इसके अंदर के और कहां पे मेरे को copy करनी है उसका नाम अब ही मैंने इस command से चला यह तो देखी अब इससे क्या होगा जैसे मैं यह command execute करूँगा और फिर ls करके mnt check करूँगा तो यहाँ पे manage one नाम का जो directory मेरी वहाँ पे थी पूरी की पूरी copy होगी तो अगर मैं check करना चाहूँ तो इस तरह से मैं check कर सकता हूँ उसके अंदर के content को तो यह और भी फाइल देखेगी लेकिन मेरे को directory नहीं copy करनी मेरे को उसके अंदर के केवल content copy करना है तो मैं क्या command use करूँगा cp-r root user की home directory और उसके अंदर के content कहां पे mnt में अब ls mnt करूँगा तो देखिए अब क्या हुआ उस use उस जो directory थे उसके अंदर के जित्ती भी files थी वो सारी आपके mnt में copy होगी तो इस तरह से cp के बहुत सारे options हैं आप man करके उनको help ले सकते हैं इस तरही अगर suppose करो कोई file है उस file को मेरे को create करनी है और साथ साथ मेरे को उसमें edit भी करनी है तो जो linux में सबसे best popular editor है that is called vi editor vi command है basically vi editor space आपको अगर यह क्या करता है आपको नई file भी बना देता है अगर उस already file बनी हो तो उसमें edit भी करने की permission देता है तो suppose करो मेरे को एक नई file बनानी है और साथ साथ उसमें edit भी करना है तो suppose मैंने mnt के अंदर एक file बनाई दिख्षित नाम की तो जैसे ही मैं enter करूंगा तो इस तरह से blank page open हो जाएगा with उसमें lines आएंगी तो यहाँ पे आप यह basically इसने एक editor जैसे आपके windows में tax editor होता है उसी तरह से यहाँ पे vi editor होता है जिसमें आप उपनी file जो बनती है उसमें edit कर सकते है यहाँ पे कुछ भी लिखने से पहले सबसे पहले इसके function समझने जरूरी है तो अगर आपको एक file open करते है vi editor तो उसमें अगर आपको modification करना है तो सबसे पहले i press करोगे i for insert i insert करने से क्या होगा जैसे आप i press करोगे तो देखिए यहाँ पे क्या होगा नीचे लिखावा आ इंसर्ट तो मतलब अब आपकी जो फाइल है वो इंसर्टिंग मोड में है अब यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं और राइट इस तरह से connect करा अब जते इस फाइल से मैं बाहर निकलना जाता हूँ और इसको save करना जाता हूँ तो उसके लिए कमांड बेसिकली है सबसे पहले आप escape दबाएंगे जो आपके कीबोर्ड पर escape है राइट शिफ्ट के साथ कॉलन इस तरह से shift प्रेस करके फिर डबलू फॉर राइट क्यू फॉर क्यूट अगर आपको write नहीं करना, save नहीं करना तो केवल आप Q प्रेस करेंगे और अगर आपको save भी करना है तो W W for write और बाहर जाने के लिए exit होने के लिए इस फाइल से लिए Q और फिर enter और तो अब ये फाइल बन चुकी है, अगर मैं ls करके mnt में देखूंगा तो देखिए दिख्षित नाम की फाइल बन चुकी है, right तो अब इस फाइल को अगर मैं को वापिस content देखने तो मैं क्या करूंगा vi space slash mnt के अंदर जैसे ही मैं di करके टैप दूँगा, automatic फिल कर लेगा, enter मारूंगा तो देखिए, ये वही page आपका सामने आ गया, again मैं क्या करूंगा, escape दबाऊंगा, उसके शिफ्ट के लिए colon, फिर उसके बाद Q और enter, ये बाहर आ गया मैं, alright, तो इस तरह से basically vi editor का function है, इस उससे पहले हम बात करते हैं, hostname set करने के लिए, right, अगर आपके system का, अभी में को पता कैसे पढ़ेगा कि मेरा system का hostname क्या है, तो वो command क्या थी, hostname और enter, तो यहाँ पे अभी by default क्या hostname है, localhost.localdomain, अगर मेरे को आपके system का hostname set करना है, तो उसके लिए command मैं यूज करूंगा hostname, space, जो भी system का नाम है, रखना चाते हो आप, enter, और यह आपका भी temporary हुआ, अब मैं जैसे इसको logout करूंगा, logout करने के लिए मैं आपको क्या बताता, control प्रेस करके रखिए, और D, तो अब देखिए, यहाँ पे पहले local host रहता, अब यहाँ पे क्या आगया, manage login, जो मैंने hostname इसका set किया, तो इस तरह से आप अपने system का hostname set कर सकते हैं, again मैं root user से login करूंगा, इस तरह से मैं login हो गया, अब यह permanent कैसे hostname set करते हैं, वो हम आगे की वीडियो में देखेंगे, इसके बाद, अब जैसे मैंने आपको बताया था कि user बनते हैं, लेकिन मेरे system पे कितने user बन इस पे उस user का नाम, suppose को मैंने एक user बनाया था, manish, तो इसने उससे related उसकी information दे दी, लेकिन इसने तो information दी है, और मेरे को पता करना है कि कितने user इस पे बने हुए हैं, तो उसके लिए मैं just command एक file होती है, जहां पर सारे के सारे user जाकरके save होते हैं, उस file को open कर, obviously अगर एक file ह अगर मैं क्या करूँगा, विया यूज करूँगा, उस file का नाम है, etc के अंधर PASSWD, मैंने आपको बताया था, इतनी भी configuration files होती है, वो सारी की सारी कहां पे save होती है, etc में, तो मैं विया करके etc के अंधर PASSWD करके file में जाओंगा, और enter मारूँगा, जैसे ही मारता हूँ मै तो यहां पे देखिए, सारे user जितने भी system पे available हैं, access करते हैं, उन सब की detail यहां पे आ रखी है, अब यह detail क्या है, अपन one by one discuss करेंगे, जैसे मने आप सबसे last में ले जलता हूँ, यहां पे आप देख सकते हैं, जो अभी तक अपने तीन user बनाया थे, man नाम का, manish नाम का, man वो भी access कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन यह सब क्या है, इनकी definition के इसमें बात करते हैं, अपन सबसे पहले, जो first field है यह आपका, यह आपको represent करता है, कि कौन सा second field जो होता है, वो represent करता है, कि आपका जो password है, इस user का जो password है, वो encrypted form में हैं, और इसकी information आपके, एक file होती है, वहा user ID की, हर कोई user जबी भी एक local system पे बनता है, तो उसकी एक ID जनरेट हो जाती है, वो एक user भी होता है, और वो एक particular group से belong भी करता है, तो यहाँ पे जो first field है, यह वाला third number का field है, यह define करता है, उसकी user ID की, fourth number की जो field है, यह define करता है, उसको group ID की, वो किस group से belong करता है, fifth number का field अभ right, इसके बारे पर आगे और discuss करेंगे, फिर, sixth number का जो field देख रहे है, slash home, slash manish1, यह define करती है, user की home directory को, right, उसके बाद जो last field है, जो आप देख पा रहे है, slash bin, slash dash, यह define करती है, यूजर किस लोग इन हो रखा है, अगर अगर अपन root user की बात करेंगे, सबसे उपर यूपर, जैसा आप देख पा रहे हो, तो सबसे पहले इसमें क्या है, root user का नाम, उसके बाद encrypted form में password का, उसके बाद zero, जो user ID है, फिर, group ID, फिर, उसके बाद उसकी information, फिर, उसके बाद उसकी home directory, slash root, उसकी root user की home directory होती है, और उसके बाद वो किस shell में login किया है, slash bin slash web, shell के बारे हम user ID 0 और GID 0 है, और अगर आप एक simple user जो आपने create किया था, उसकी user ID देखेंगे, तो वो 1000 से चालो हुए थी, सबसे पहला user हमने बनाता है, याद हो तो आपको 1000 का था, 1000 सबसे पहला user, उसकी UID 1000 है, और उसकी GID भी 1000 है, तो by default system के लिए 0 से 999 तक जो value होती है, UID और GID के उपर वो एक simple user की value जोती है, तो अब हम इसको बहार निकल जाएंगे इस file से, अब बात करते हैं, यह तो एक password file होई, बेसिकली राइट, अब इसकी तरह एक और file होती है, जहाँ पे user का password save होता है, तो वो भी file आपको जाना जरूरी है, तो वो file की information होती ही, वो कहां save होती ह इस नाम से, shadow, यहाँ पे user की password की information save होती है, इसके बारे हम आप deep पढ़ेंगे आगे next videos में, अब भी बस आप यह ध्यान रखिए कि जो user की password की information होती है, वो सारी कहां पे save होती है, आपकी etc के अंदर shadow नाम की file में, अब इसको वापिस बाहर निकल दाँगा, escape, shift, colon, q, और exclamation और enter, अब इसी तरह से जब भी भी कोई एक user बनता है, तो वो एक by default एक group से attach हो जाता है, उस user की information देखने के लिए मैंने कौन सी command use करी थी, id, space, उस user का नाम, तो देखिए यहाँ पे, इसकी uid क्या है, 1002, ठीक है, gid क्या है, 1002, और किस group से belong करता है, यह management, तो by default जब भी आप एक local user बनाते हो, तो उसी के नाम का एक group भी बन जाता है, तो यहाँ पे by default जो group बना है, वो कौन सा बना है, manish1, अब मेरे को इस group की information देखनी है, तो इसी तरह से जैसे past wd file और shadow file थी, उसी तरह से group की भी एक file होती है, वो भी कहाँ पे save होती है, etc के अंदर, इस नाम स group नाम से, और enter, जैसे ही मैं enter कर दूँगा, यहाँ पे उसकी सारी information सा देंगी, और जो user जैसे last में आप देख सकते है, manish1 और 1002, तो इस तरह से यह 3 important file होती है, जो user configuration के लिए important होती है, जैसे हमने last time पे discuss किया था, कि आपको कोई भी process अगर run हो रखा है, तो उससे related अगर तो कौन सी command use करते हैं पन, ps command, right, अगर मैं दूसरे terminal से हूँ, जैसे मैंने इस terminal से login कर रहा है, और मैं क्या करता हूँ, एक file बना देता हूँ, abc नाम की file, इसमें कुछ edit नहीं करता, कुछ insert नहीं करता, again मैं वापिस root नाम की user से login करता हूँ, और वापिस command चलाता हूँ, ps, तो अभी ये normal दिखाएगा, लेकिन जैसे मैं ps-a use करूँगा, तो इसमें सारे user की दिखा देगा, तो देखिए, terminal 2 पे, vi editor open हो रखा है, तो suppose कि ये जैसे आपने देखा होगा, windows में कभी-कभी process ये application hang हो जाती है, तो क्या करते हैं, आप task manager में जाते हैं, उसको kill कर देते है वैसे ही उसी तरह से यहाँ पर भी एक command होती है, kill, और उस kill command से आप जो भी process unresponsive हो रहा होता है, उसको kill कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं command use करूँगा, kill space pid, pid, जैसा आप देख पारें, इस command में, ps-space-a में, कि vi जो editor है, वो process id, pid process id जो use में ले रहा है, वो कौन सा है, 1687, तो यहाँ पर अगर मैं उस vi editor को जो unresponsive हो गया है, उसको अगर kill करना जाता हूँ, तो मैं क्या command use करूँगा, kill space 1687, जैसे ही मैं इसको enter मारूँगा, यह execute होग अब मैं दूसरे terminal पर जाके देखता हूँ कि मेरा vi editor बंद हुआ यह नहीं, तो वही alt, control, f2, तो देखिए, यहाँ पर लिखा हूँ आ रहा है, vim, finish, terminated, क्योंकि root यह user था, उसको kill कर दिया है, तो यह कुछ command basic थी, अब हम next वाली जो वीडियो से है, उसमें run level के बारे में पढ़ेंगे, booting process of Linux और shutdown process of Linux, आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, ओके, bye bye, take care.